देरादून से बड़ी खबर पहलवानों के प्रदर्शन को महिला कॉंग्रेस का समर्थन मिला के महिला कॉंग्रेस सब्रजभूशन पर कड़ी कारवाई की मांग कर रही है और महिला कॉंग्रेस ने सीम और दिल्ली में पीम आवास धेराव की चेतावनी भी दी है और ये का गया कि 5 दिन के भीतर सीधे सीधे अल्टिमेटम दिया जा रहा है 5 दिन के भीतर करवाई नहीं होने पर आंदोलन की चेतावनी दे रहे हैं महिला पहलवानों पर लगाए गई धाराओं को वापस लिया जाए ये महिला कॉंग्रेस की तरफ से बात कही गई है महिला कॉंग्रेस ने सेम और दिली में पेम आवास को घेरने के चेतावनी दी और 5 दिनों का वक्त दिया गया है 5 दिनों के भीतर अगर करवाई नहीं होती है बरजबुशन श्रण सिंग पर तो फिर आंदोलन किया जाएगा ये कहना है महिला कॉंग्रेस रोदर प्रियाक से अगली पड़ी खबर है केदारनाथ यात्रा के पंजिकरन पर अस्थाई रोक लगा दी गई है 15 जून वो तारीक है जब तक पंजिकरन पर रोक लगाई गई है खराब मौसम का हवाला दिया किया कहा ये जारा है कि मौसम लगातार बदल रहा है बारिश बरबारी का दोर जारी है और इसलिए पंजिकरन पर रोक लगाई गई है और कब दक ये रोक है जाननी जे आप 15 जून की तारीक है जब पंजी करण पर रोक लगाई गई है यानि कि 15 जून तक आप रजिस्टेशन नहीं कर सकते हैं खराब मौसम को देखते हुए ये प्रतिबंद लगाया किया है और इस थाई तोर पर यात्रापर के दानाधाम में आप जानते हैं कि लगातार बहुत बड़ी संख्या में यात्री आ रहे हैं खराब मौसम के बावजूर भी बारिश बरबारी के बाद भी बहुत बड़ी में कि 15 जून की वो तारीक जब तक पंजी करण पर रोक यहां पर लगाई गई है और इसी पर मेरे साथी पंकज राना जुट चुके हैं अधिक जानकारियों के साथ सीदे उनी का रुख कर लेते हैं और जानते हैं कि 15 जून तक जो रोक लगाई गई है उसके पीछे मौसं की ही वज़े बताई गई है पंकज अब जो यातरा चल रही थी क्योंकि खराब मौसं लगातार है और इसके बावजूर भी बहुत बड़ी संक्या में के दाना धाम में यातरी पहुँश रहे हैं अब ये जानकारी है कि 15 जून तक पंजी करण पर रोक लगाई गई है पंकज मौसं वज़े बताई गई विल्कुल दीपा देखिए 15 जून तक जो नए शरधालों है वो केदाना जाने के लिए रहिष्टे से नहीं करा सकते हैं दो दो बज़े बताई जा रही है एक तो क्यों कि लगातार मौसं खराब है परातिय छेत्रों में लगातार मौसं खराब हो रहा है और खासकर केदाना धाम में बरबारी हो रही है लगातार 24 हो रही है केरिंग कपेशिटी के वो देखते हुए यूरोप लगाई है क्योंकि केदानाध्धा में सरद्धालों की रुखने की जो संक्या है वो आठ से दस हजारी है और जादर सरद्धालों वह पोस्ते हैं तो फिर दिक्कते वहाँ पर हो जाती है चाहे हम रुखने की बात करें या दरसनों के लिए बात करें दरसनों के लिए भी जब संक्या जादा होती है तो बड़ी संक्या में बड़ी लंबी लाइन वहा लग जाती है और सरद्धालों वक्त पर दरसन नहीं कर पाते हैं तो इसी वज़े से परेटन विभाग ने नए रजिस्टेशन पर 15 जून तक र देज दुनिया से तमाम सरद्धालों जून के महीने में या तमाम जो जारधाम यातरा पर आते हो खासकर बदीनाद धाम की यातरा पर पहुंचते हैं तो इसी वज़े से यह तैक या गया है कि कैरंग के पिसिटी के हिसाब से सरद्धालों को आगे भेजा जाए गोरी कुन सोनपरियाग और तमाम जो पढ़ाव हैं बहां से सरद्धालों को आगे भेजा जा रहा है संख्या निर्धालित की गई थी उसी अधार पर भेजा जा रहा है कि कई जगे कई कई घंटे जाओं लग रहा है सोनपरियाग के आसपास कई घंटे लोगों को जाम में लगना जो पुराने लोगे जो पहले से ही रेश्टरिंग करा चुके हैं वो किदार नाध्धाम के लिए जा सकते हैं तो यह तमाम चीज़े की गई हैं लगातार बारिस हो रही है दीपा इस वह से यह निर्ने लिया गया है कैरेंग क्रशिटी को देखते हुए यह निर्ने परटन व हो गया है तो काफी बीड वहां पर आ रहे हैं जैसे में लाज्ट तीन दिन का विगद तीन दिन का फिगर्स बता हूं लाबोगे आवरेज हमारे 25,000 यात्री आ रहे है तो केजारनाद का कैरिंग के पैस्टी लगबग 10,000 फिर और तोड़ा बढ़ाएंगे तो 15,000 लोगों है खुदी वहां पर गया हूं सोन प्राइब गवरी कुंड और केजानाद में व्यास्था देखा हूं यात्रियों से भी हमने बात किया है तो किसी भी यात्री को किसी टैप का परेशानी नहीं आ रहे है हाँ यह वास्ता है कि सोन प्राइब से गवरी कुंड जाने में 3-4 अधिकारी को आपने सुना वो बता रहे है किस तरह के से विवस्थाई वहां पर दुरूस की जा रही है और किस तरीके से बहुत बड़ी संख्या में यात्री वहां पर हरोज पहुंच रहे हैं आए पंकज लगातार बने वहें मेरे साथ उनका एक बार फिट से रूप कर ल लेकिन परवते चेतरों में फिर से बादल चा गए हैं और बारिस का सिल्स्तरा सुरू हो गया यानि कि आज भी मोसम का मिजाज ऐसे ही बना रहेगा हला कि बारिस के बाद भी तमाम जो सरदालू है वो चारो धाओं में दरसन के लिए आ रहे हैं इस समें बहुत बड़ी सरदालू की संक्या लगातार बढ़ रही है बारिस तुफान और आंधी तुफान के बावजूद भी सरदालू के दानना धाम में दरसन के लिए जा रहे हैं मोसम विभाग ने कहा है कि दो जून तक मोसम के मिजाज उत्रकंड में बदला रहेगा तेज हवाई चलेंगी उल क्या बिल्कूल तमाम परिशानियों का सामना भी करना पड़ रहा है क्योंकि मोसम लगातार बदल भी रहा के और दो जून यान कि कल तक के लिए कर गया है कि निचले इलाकों में बारिश और उचाई वाले जो इलाके वहाँ पर बरबारी हो सकती है शुक्रिया पंक्राप पूरिजान का रिखे रहे और उधर देखे खराब मौसम के बावजूद हेमकुंड साहिब की यात्रा भी चल रही है बुद्वार को 1570 तीर्थ यात्रियों को घांगरिया से हेमकुंड साहिब के लिए रवाना किया गया तो वहीं गोविंद घार से 2030 तीर्थ यात्री हेमकु जिर्थ भी हो रही है पैदल मार्ग से बर्फ हटाने का काम लगाता जारी है और साथी उधर बढ़कोट में यमनोत्री रैशनल हाइवे पर पिछले कुछ रोग से भूस खलन लगाता जारी है जिस वजह से तीर्थ यात्रियों को अवाजाही में परिशानी हो रही है और कोट के पास पहाड़ी से बड़े बड़े बोल्डर गिर रहा है पत्थर गिर रहा है उसी के तस्वीर आप देख रहे हैं एबीपी गंगा खबर आपकी जवाँ आपकी